कैसे भी सभी प्यारे प्यारे छात्रों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Teachers Adda पर। मैं हूं आयुष चौहान। दो चार चीजें मैं सेशन में क्लियर करना चाहूंगा कि 10 जून से जो है आप लोगों की बिहार शिक्षक भर्ती की तीसरे चरण के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, जिसकी मेरी क्लासेस मंडे से शुरू हो रही हैं। सब बच्चे यूट्यूब पे क्लास देख सकते हैं। 6 टू 8, 9 टेंथ और जनरल पेपर का मैथ्स उससे आपका कवर हो जाएगा। अब बिहार स्टेट के एग्जाम जो कि पहले होना था लेकिन सक्षमता परीक्षा के कारण हो नहीं पाया था, अब फिर से सक्षमता परीक्षा का दोबारा जो है नोटिफिकेशन आ चुका है। सक्षमता परीक्षा जो है बिहार के अंदर जितने भी पहले से जो टीचर थे, जो सरकारी टीचर थे, लेकिन उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए वो एग्जाम कराए जा रहे थे, जिसमें काफी सारे लोग जो है पास होके राज्यकर्मी बन भी गए। खैर बहरहाल वो दूसरी चीज है। पॉइंट की जो एग्जाम होना है वो दोनों को सेम ही संस्था जो है वो कराती है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो है वही सक्षमता परीक्षा भी कराती है, वही आपका स्टेट का एग्जाम भी कराती है। दोनों ही एग्जाम ऑनलाइन मोड में होते हैं, तो इस वजह से पिछली बार आपका एग्जाम हो नहीं पाया था। पॉइंट नंबर टू, अब कब होगा? दूसरे वाला एग्जाम भी फंसा हुआ है और स्टेट वाला भी फंसा हुआ है। ये जो व्हाट्सएप मैसेज कल से वायरल हो रहा है, इसमें कितना सच है कितना झूठ मुझे नहीं लगता, लेकिन इसमें जैसे आप इसे पढ़ेंगे, किसी ने किसी को मैसेज लिख के फॉरवर्ड कर दिया, किसी ने जो है अपना नाम भी लिख दिया जिससे कि थोड़ा उनका भी प्रमोशन जो है हो जाए, तो उनके पास कहीं से खबर आई होगी, तो व्यक्ति चाहता है कि खबर मेरे थ्रू जा रही है तो मेरा नाम भी इसमें आए। तो इसमें कितनी सच्चाई है ये कोई नहीं बता सकता, क्योंकि कुछ भी ऑफिशियल है नहीं। और स्टेट वालों की एक बुरी आदत है एग्जाम से 5 दिन पहले एडमिट कार्ड देने की। अगर बात सच होती भी है तो ये मत सोच, तुम्हें लगता भी है कि इतनी जल्दी कर देंगे कि हाँ करवा देंगे। क्या एग्जाम की वजह से इलेक्शन का कोई लेना देना, कोई रिलेशन है? नहीं, कोई रिलेशन नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई नई भर्ती निकालकर वोट के लिए प्रलोभन नहीं दिया जा सकता। वो होता है आचार संहिता, जो इलेक्शंस का मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लग जाता है, उसके अंतर्गत आप नई भर्ती नहीं दे सकते। पुरानी कोई चीज चल रही है करवाओ आप, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जैसे कि मेन एग्जाम भी 3.0 भी जून के बाद ही करवाया जा रहा है, तो उम्मीद है कि जून में जाके ही होगा वोटिंग, जब काउंट वाउंट हो जाएंगी उसके बाद ही होंगी ये सारी चीजें, क्योंकि ज्यादातर अधिकारी जो है इन सब चीजों में ही लगे होते हैं। यही लोग वोट भी डलवाते हैं, यही लोग गिनती विनती भी करवाते हैं, यही पर्यवेक्षक वगैरह सब रहते हैं। तो इसकी चांसेस कम है, लेकिन हो जाता है। तो ये मत सोचना कि इतनी जल्दी कैसे हो गया, क्योंकि कुछ इसमें कुछ अड़चन तो था नहीं, ऐसा आधिकारिक रूप से कोई अड़चन तो थी नहीं। दूसरी चीज, 4.0 होगा तभी जब आपका एस्टेट हो जाएगा। तो STET 4.0 से पहले होगा, उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। जितने बच्चे स्टेट के लिए पढ़ चुके हैं अपना रिवीजन स्टार्ट कर दीजिए। अब नहीं तो जून में, मतलब ये डेट गलत भी होगी तो कितनी गलत होगी, ज्यादा से ज्यादा 15-20 दिन गलत हो जाएगी, आपका जून में एग्जाम होगा स्टेट का, होगा जरूर, ठीक है। तो जितने भी बच्चे 4.0 की तैयारी कर रहे हैं वो अपनी स्टेट की तैयारी कर रहे हैं। और जैसा कि इसमें कहा गया सितंबर में दूसरे वाला होगा तो होगा ही, वो पहले भी कह चुके हैं, जो विद्यालय परीक्षा समिति वो पहले भी कह चुके हैं कि हम साल में दो बार कराएंगे, अगले वाला सितंबर में होगा, वो आपका अगले साल काम आएगा, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक जितने भी स्टूडेंट्स हैं। बाकी आप क्लास में जुड़ सकते हो मंडे से रोजाना शाम को 8 बजे। Bye bye, take care.